हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं माँ के दूध के बारे में। यदि आप अभी नई माँ बने हैं या रिसेंटली आपने डिलीवरी हुई है और आपने एक नए बच्चे को जन्म दिया है तो डेफिनेटली आपके दिमाग में ये सवाल आता होगा कि बच्चे का पालन पोषण कैसे होगा, बच्चे को क्या खिलाना चाहिए, क्या नहीं खिलाना चाहिए और क्या उसके लिए सबसे अच्छा आहार है, क्या सबसे अच्छा फूड है। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको बच्चे को फीडिंग कराने के बारे में ही बताने जा रही हूँ। यदि आप चाहते हैं कि आपके बच्चे को बहुत अच्छा पोषण मिले तो माँ का दूध सबसे अच्छा विकल्प है या सबसे अच्छा ऑप्शन कह सकते हैं। और मैं तो ये कहूँगी कि माँ के दूध के अलावा कोई और ऑप्शन होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि शुरू के छः महीने तक हम सब लोग यानी जितने डॉक्टर्स हैं हमेशा एक ही चीज़ सजेस्ट करते हैं कि एक्सक्लूसिव ब्रेस्टफीडिंग होनी चाहिए, यानी बच्चे को माँ के दूध के अलावा और कुछ नहीं दिया जाना चाहिए। अब आप कहेंगे कि माँ का दूध ही क्यों पिलाना चाहिए, उसे बाहर की कोई चीज़ क्यों नहीं खिलानी चाहिए? तो हम इस पूरे वीडियो में आज माँ के दूध के फ़ायदे के बारे में बात करने जा रहे हैं और उससे बच्चे को और आपको क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं। तो जो सबसे पहला फ़ायदा है, जो माँ का दूध है वो अपने आप में संपूर्ण आहार है, कंप्लीट फूड है, यानी कि उसके अंदर सभी तरह के मिनरल्स, विटामिन्स और न्यूट्रिशंस सारे अवेलेबल होते हैं। यदि बच्चा पूरी तरीके से माँ का दूध लेता है तो उसे किसी भी चीज़ की कमी नहीं हो सकती है। इसके साथ ही साथ बच्चे को रोगों से लड़ने की शक्ति यानी कि उसकी इम्यूनिटी भी स्ट्रांग होती है, क्योंकि माँ के दूध के अंदर ही इम्यूनिटी बूस्टर होते हैं। वो ही माँ का दूध ही बच्चे को रोग से लड़ने की शक्ति देता है, उसको स्ट्रांग बनाता है, मजबूत बनाता है। तभी तो पुरखों ने कहावत की है कि क्या तूने माँ का दूध पिया है। जब भी आप बच्चे को दूध पिलाती हैं तो एक बात का ध्यान आपको रखना बहुत ज़रूरी है कि जब भी दूध पिलाएं तो एक ब्रेस्ट से पूरा दूध पिलाइए। जब भी आप दूध पिलाती हैं तो ब्रेस्ट से जो मिल्क निकलता है, जो सबसे पहले मिल्क आता है वो फोर मिल्क होता है, जिसको कि थोड़ा पतला होता है, जो बच्चे का प्यास बुझाता है, पानी का कंटेंट उसमें ज़्यादा होता है, लेकिन उसे पूरी तरीके से भूख शांत नहीं होती है। इसीलिए जो हाइंड मिल्क होता है यानी जो पिछला मिल्क होता है, यानी कि जब आप आखिर तक एक ही ब्रेस्ट से दूध पिलाते हैं तो जो लास्ट में जो दूध आता है वो गाढ़ा होता है, उसमें कोलेस्ट्रॉम होता है और उसमें इम्यूनिटी भी काफ़ी ज़्यादा होती है और उसमें प्रोटीन की मात्रा और ज़्यादा न्यूट्रिशंस होते हैं, जिससे कि बच्चे को सटाइटी मिलती है, भूख नहीं लगती है और वो बार-बार दूध पीने के लिए रोता भी नहीं है। तो इसलिए आपको एक बार में एक ब्रेस्ट से पूरा दूध पिलाना चाहिए, fore milk and hind milk. और जब आप दोबारा दूध पिलाएंगे तो आप ऑल्टरनेट दूसरे ब्रेस्ट से दूध पिलाएंगी और जब दूध पिलाएं तो कम से कम दो घंटे का अंतर आप रख सकती हैं। और जब भी आप बच्चे को दूध पिलाएं तो निप्पल को आप गर्म पानी के भी अंदर रुई को डुबोकर उसे क्लियर उसे निचो कर उसे निप्पल को क्लियर करिए, साफ़ करिए, ताकि उसके ऊपर दूध का कोई भी पोर्शन जमा हुआ नहीं रहे। क्योंकि यदि उसके ऊपर मिल्क जमा रहता है, सूख जाता है, तो उसमें कई बार कीटाणु लग जाते हैं, जिसकी वजह से निप्पल में इन्फेक्शन हो जाता है और आपको बाद में दूध पिलाने में दिक्कत आती है। और यदि आपको लगता है कि निप्पल ड्राई हो रहे हैं बार बार क्लीन करने से या दूध पिलाने से या उस पर फट रहे हैं या जख्म हो रहे हैं, तो आप उस पर निप केयर ऑइंटमेंट आता है, वो आप आराम से लगा सकती हैं। तो जब भी आप दूध पिलाएं तो पहले आप उसको गर्म पानी के के अंदर रुई को डुबो के उसे साफ़ करिए, फिर उसके बाद में आप बच्चे को दूध पिला लीजिए, फिर उसके बाद में वापस से निप्पल को क्लीन करिए और आप फिर ऑइंटमेंट लगा के रख सकती हैं, जिससे कि निप्पल आपका नरम रहेगा, सॉफ्ट रहेगा और आपको दूध पिलाने में किसी प्रकार की तकलीफ़ नहीं आएगी। तो यदि आप बच्चे को दूध पिलाते हैं तो बच्चे को तो आप स्ट्रांग बनाते ही हैं, लेकिन क्या आप जानती हैं कि बच्चे को दूध पिलाने से आपको भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं? तो माँ को क्या-क्या फ़ायदे होते हैं ब्रेस्टफीडिंग से? आगे की वीडियो में हम इन्हीं बातों पर ध्यान देंगे। जब भी आप बच्चे को दूध पिलाती हैं या बच्चा निप्पल को सक करता है तो ब्रेन से ऑक्सीटोसिन नाम का हार्मोन निकलता है। ऑक्सीटोसिन को खुशी का हार्मोन भी कहते हैं। ब्रेस्ट में जितनी भी सेल्स हैं उनको कॉन्ट्रैक्ट करवाता है, जिसकी वजह से निप, निप्पल के थ्रू दूध सिक्रीट होता है या मिल्क बाहर निकलता है। लेकिन यही ऑक्सीटोसिन यूट्रस के ऊपर यानी बच्चेदानी के ऊपर भी काम करता है, जिससे कि बच्चेदानी को नॉर्मल शेप में आने में फ़ायदा मिलता है। यही ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन हम लोग लगाते हैं लेबर पेन्स के लिए, यानी कि जब आपके दर्द बराबर नहीं चलते हैं तो वही हार्मोन का इंजेक्शन हम लोग आपको देते हैं, जिससे कि आपके दर्द अच्छे से आए और यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट करे और बच्चे की डिलीवरी हो जाए। और यही हार्मोन हमें बाद में चाहिए होता है। जब भी आप फीड कराती हैं तो ये हार्मोन का लेवल बॉडी में बढ़ता है, यूट्रस पे जाता है, यूट्रस पे कॉन्ट्रैक्ट करवाता है, जिससे कि यूट्रस अपनी वापस नॉर्मल शेप में आ जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है यूट्रस का नॉर्मल शेप में आना। और इसके साथ ही यूट्रस के अंदर कोई क्लॉट्स जमे हैं या कोई ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है तो यूट्रस जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ब्लीडिंग को रोकने में भी फ़ायदा करता है। इसके साथ ही साथ जब आप स्तनपान कराती हैं, ब्रेस्ट फीड कराती हैं, तो ब्रेस्ट से होने वाली काफ़ी सारी समस्याओं से आप बच सकती हैं। जैसे कि ब्रेस्ट के अंदर कई बार कैंसर होने का खतरा होता है तो वो भी इससे काफ़ी कम होता है। ब्रेस्ट में गांठें बनने का खतरा कम हो जाता है। ब्रेस्टफीडिंग कराने से आपको स्तन कैंसर से बचाव हो सकता है। इसके साथ ही साथ आपको दिल की बीमारियों से, डायबिटीज़ से भी बचाव होता है और स्तन के अंदर किसी प्रकार की गांठें बनने से भी बचाव होता है। यानी कि बच्चे को दूध पिलाने से आपको भी फ़ायदा है और आपके बच्चे को भी फ़ायदा है। तो बच्चे को दूध पिलाने के लिए बिल्कुल भी ना हिचकिचाएं और ये ना सोचें कि मेरा फिगर ख़राब हो जाएगा। फिगर ख़राब नहीं होता है। अगर आप दूध नहीं पिलाते हैं तो ब्रेस्ट की काफ़ी सारी बीमारियाँ हो सकती है, कैंसर तक हो सकता है और बच्चा कमज़ोर रह सकता है। तो फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। और यदि आपको लगता है कि आपके ब्रेस्ट ढीले हो गए हैं या लटक गए हैं या और कुछ लगता है तो उसके लिए सर्जरिकल ऑप्शन है या और भी कई सारे ऑप्शन हैं जिनमें कि ब्रेस्ट को वापस रीशेप किया जा सकता है।
तो आप ये जान गए कि ब्रेस्टफीडिंग के कितने सारे फ़ायदे हैं। तो मैं समझती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए लाभदायक रहा होगा और मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स से ज़रूर शेयर करेंगी। और यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको आगे की वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। हम लोग Instagram पे भी अवेलेबल हैं, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप हमारे Instagram चैनल को सब्सक्राइब कर सकती हैं और वहाँ भी नई नई जानकारियों का फ़ायदा उठा सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।